So coming on to next lecture of electrostatics पिछले lecture में हम लोगोंने electric charge के basics पढ़े थे तो अब हम लोग इस lecture में पढ़ेंगे methods of charging Okay, so पहले define करते what is charging Charging यानि क्या, body पे charge आना, body पे charge चड़ाना So body can be either positively charged और it can be negatively charged Okay, the simplest method of charging a body Either positively or negatively is by adding or removing electrons है ना, हम लोग quantization में पढ़े, मैंने पिछले lecture में पढ़ाया कि जब भी हम लोग electrons निकालते हैं, तो body positively charge होता है और जब भी हम electrons add करते हैं, तो body negatively charge होता है है ना, यह हम लोगों ने पढ़ा So this process, जहां पे हम लोग एक uncharged body पे charge चड़ा रहे है Okay, that process is known as charging, है ना, समझ में आ है सबको, तो अब charge कैसे चड़ाया जा सकता है There are six methods, okay, by which a body can be charged So first one is by friction, friction याने दो bodies को rub करना जब तुम दो bodies को एक दूसरे से rub करते हो, तो होता यह है कि एक body से electrons निकल के दूसरे body में जाते हैं और जिस body से electrons निकलते हैं, जिसे इस case में यह body से electrons निकल रहे हैं तो यह बन जाती है positive charge, और जिस body में electrons गएं, वो बन जाती है negative charge है ना, तो इस तरीके से हम लोग body को charge कर सकते हैं एक body negative charge हो जाएंगी और दूसरी अपने आप positive charge हो जाएंगी क्योंकि electrons का transfer हुआ, तो friction में electrons का transfer होता है है ना, अब इसमें याद रखने लाइक, जो neat के लिए सबसे important है, वो यह अगला table है जही नीट के लिए जो important है, वो table है, सब में पहला positive charge and negative charge, अब अगर suppose हम लोग glass rod को, glass rod को किसके साथ में रब करेंगे silk cloth के साथ में रब करेंगे, तो glass rod से electrons निकलेंगे तो इसलिए glass rod हो जाएगा positively charge, और silk cloth में जाएगे, तो वो हो जाएगा negatively charge तो I would suggest यह pair याद रखना, glass rod और silk का, है ना, दूसरा pair जो तुमको याद रखने है, दूसरा इदो ही pairs याद रखने है वो है Ebonite rod and fur, या फिर wool तो जब तूम Ebonite rod को wool या fur से rough करते हो, तो electrons Ebonite rod से नहीं निकलेंगे इस बार, इस बार निकलेंगे wool से, यह ना, बुल से निकलके rod में जाएंगे पिछले बार rod से निकल के cloth में कहते हैं इस बार cloth से निकल के rod में जाएंगे so wool यह फर यह क्या हो जाएगा positively charged और जो ebonite rod है यह हो जाएगा हमारा negatively charged I would suggest यह table बना लो लिख लो और एक बार revise जरूर करके जाना नहीं तो confusion हो जाएगा okay now next method is by the method of conduction conduction अब conduction वाले method में हम लोग क्या करते हैं हम लोग क्या करते हैं एक rod लेते हैं जिसके उपर charge होता है ठीक है यह एक rod है जिसके उपर charge है ठीक है और ऐसा एक body है जो अंचार्ज है इसको अपने को इस पर उपर charge आने अब हम लोग क्या करेंगे यह body को इस rod से touch करेंगे और फिर इसको separate करेंगे the moment हम लोग इस body को अंचार्ज body को इस rod से charge rod से touch करेंगे तो charges निकलके उस rod से उस body पर चले जाएंगे मतलब थोड़ी देर बाद यह body पर यह charges निकलके आ जाएंगे समझे इस तरीके से body charge हो जाएंगा अब इसमें याद रखने लाए क्या concept क्या है जो हमको जिस तरीके की charge body लेकर आते हम लोग उसी तरीके का charge उस अगले वाले बाड़ी पर अंचार्ज बाड़ी पर चड़ता है अगर यह negatively charged रहे की तो यह body भी negatively charged होगी ठीक है समझ में आया यह concept समझ में आया है ना इसको step by step समझाँगा ध्यान से समझना बहुत इंट्रेस्टिंग कॉंचेक्ट सपोज यह body है जो चार्ज है अब हम लोग क्या करेंगे यहां पर एक अब होगा यह कि इस अंचाज बॉड़ी है इसका मतलब इसके अंदर कोई चार्ज नहीं है क्या इसके अंदर चार्ज है लेकिन जितना positive चार्ज है उतना ही negative चार्ज है जितने protons है उतने electrons है ऐसी बात है मतलब total चार्ज जीरो है लेकिन जतना पॉसेटिव है उतने इसलिए टूटल जीरो है अब होगा क्या जैसे हमने यह रॉड लाया इसको टच नहीं किया इसके पास में लाके रखा तो एक साइड में एक साइड में सारे नीगेटिव चार्जेज जमा हो जाएंगे अट्रैक्ट हो के ये positive अंदर के negative charges को attract करेगा और positive charges को repel करके body के दूसरे side में फेक देगा ठीक है अब अभी भी इस body पे charge 0 ही है बस charges क्या होगे separate होगे अब हम लोग क्या करेंगे ना इसको अर्थ कर देंगे अब अर्थ करने से क्या होगा कि अर्थ के अंदर के जो electrons है वो जाएंगे अंदर इसके अर्थ के अंदर के क्या करके रखा है अर्थ करके रखा है इस body पे सिर्फ कौन से charge बचेंगे निगेटिव चार्ज बचेंगे इस पर निगेटिव चार्ज पर हम लोग यह अर्थ अटा देंगे अब इसमें पॉइंट में इसके अंदर क्या बात याद रखने लाइक है हम लोगों ने जो बाड़ि लाला था यहां पर यह कैसा बॉड़ि था लेकिन अंचंगे चार्जन ड़ आखिर ब्च बचाना मतलब जिस प्रकार की चार्ज बढ़ि लाता है उसके हरा उसके उस अंचाज बोडी पे बन जाता है अगर में यह निगेटर लाता था एक पाक के रहसे लिधंि चाज रहे जाती है इंड्चिन में अपोसिट चार्ज in жиз होता है फ्रोड्यू कट है इंड्वाइपड deficit थर्मियोनिक एमिशन आगे हमको बहुत डीटेल में आएगा अभी सिर्फ याद रखने हैं थर्मियोनिक एमिशन में क्या होता है ना हम लोग एक अबजेक्ट को बहुत गरम करते हैं यह लोग हीट के वज़े से उसके अंदर से यह ना इलेक्ट्रोन बाहर आ जाते हैं heat देने के वज़े से electrons का emit हो न this process is known as thermionic emission अब क्योंकि electrons बाहर आ रहे तो body हो जारी positively charged body कैसी charge हो जारी है positively charged so ये process में thermionic emission में electrons emit होते और body positively charged हो जाते है सभी को समझ में आया okay so this was fourth method of charging fifth method of charging is by photoelectric effect okay photoelectric effect क्या है photoelectric effect में हम लोग photo sensitive surface लेते है dual nature वाले chapter में हम लोग बहुत detail में पढ़ेंगे इस photo sensitive surface पे हम लोग particular energy का photon फिक के मारते photon फिक के मारते मलब photon डालते particular energy का अच्छे खासे energy का जिसके वज़े से ये object में से इस material में से again electrons बाहर आते हैं अब क्योंकि इसके अंदर से electrons बाहर आ रहे तो ये body हो जाती है again positively charged so this phenomenon is known as photo electric effect जहां पे हम लोग एक photon बाडी पे फिक के मारते हैं और उसके अंदर से electrons बाहर आते हैं इसके उपर एक separate chapter है जिसका नाम है dual nature of radiation and matter उसमें हम लोग बहुत detail में पढ़ेंगे इसको ठीक है now last is by field emission field emission अब field emission में क्या कर देना हम लोग this is last method of charging एक object पे बहुत जोरदार electric field लगाते हैं हम लोग electric field we apply a large electric field बहुत strong electric field लगाते हैं बहुत strong electric field लगाने के वज़े से भी हम लोग अंदर से electrons बाहर निकाल सकते हैं उस body के अंदर से electrons बाहर निकाल लेते हैं again वो body हो जाता है positive recharge for electric filled लगाने से electrons कैसे बहार आएंगे हम लोग पढ़ेंगे बहुत detail में आगे के part में capacitance वाले part में dielectrics वाले part में हमको बहुत detail में पढ़ना है okay so अभी हम लोग बहुत जादा उसके उपर बात नहीं करेंगे सिर्फ concept समझेंगे कि बहुत जादा strong electric filled लगाने से भी body क्या हो सकती है, चार्ज हो सकती है बहुत से बुक्स में पहले तीन प्रोसेस ही दिये है by conduction, by friction और by induction ये तीन प्रोसेस भी होते हैं जिससे बॉड़ी चार्ज की जा सकती है So these were all this total six methods of charging a body, समझ मैं है सबको Okay, so that's it for today Next lecture में हम लोग बात करेंगे Coulombs Law के बारे में, okay Bye everyone